Welcome दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप किसी भी इंडियन बैंक में जो मोबाइल नंबर चेंज करने का जो फॉर्म होता है, इस फॉर्म को कैसे भर सकते हैं। तो दोस्तों, इस फॉर्म को भरने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल हम यहाँ ऊपर से स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले ब्रांच वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आपका बैंक जिस जगह है उस जगह का आपको यहाँ पर नाम लिख देना है। जैसे कि मेरा जो बैंक है वो जयपुर में है, तो मैं यहाँ जयपुर लिख देता हूँ। आपका बैंक जिस जगह है उस जगह का आपको यहाँ पर नाम लिख देना है। एंड डेट वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आप जिस भी दिन ये फॉर्म भर रहे हैं उस दिन की दिनांक तारीख आपको यहाँ पर लिख देनी है। एंड फर्स्ट एप्लीकेशन नेम वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आपका जो भी नाम है वो आपको यहाँ पर लिख देना है। एंड अकाउंट नंबर वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आपके अकाउंट के जो भी नंबर है वो अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर लिख देने हैं। एंड मोबाइल नंबर वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आपके कोई से भी मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर लिख देने हैं। अगर आप जो भी आप चेंज करने के बाद नए वाले जो मोबाइल नंबर रखना चाहते हैं वो नए वाले मोबाइल नंबर भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं, या फिर आपके एग्जिस्टिंग या फिर पुराने वाले मोबाइल नंबर भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो कोई से भी आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर लिख देना है। उसके बाद दोस्तों हम थोड़ा सा नीचे आएंगे और आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि दोस्तों हम इसी एक ही फॉर्म से बहुत सारे काम कर सकते हैं। जैसे कि हम अपना एड्रेस चेंज कर सकते हैं, केवाईसी अपडेट कर सकते हैं, अपना आधार कार्ड लिंक कर सकते हैं, मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं। तो बहुत सारे काम हम इसी एक ही फॉर्म से कर सकते हैं, इसलिए आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो हमें क्या है कि हमारे मोबाइल नंबर चेंज करना है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दसवें नंबर वाला जो ऑप्शन है, चेंज मोबाइल नंबर वाला जो ऑप्शन है, इस पर आपको टिक मार्क कर देना है, क्योंकि हमें हमारे मोबाइल नंबर चेंज करना है। एंड चेंज मोबाइल नंबर वाला जो सेक्शन है, यहाँ पर आपके जो भी नए वाले जो मोबाइल नंबर है, जो भी आप चेंज करने के बाद अब जो भी आप नए वाले जो मोबाइल नंबर रखना चाहते हैं वो नए वाले मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर लिख देने हैं। तो मोबाइल नंबर लिखने के बाद दोस्तों हम फॉर्म के पीछे की साइड में आ जाएंगे और इस वाले पेज पर आपको कुछ भी नहीं बना है। और लास्ट वाले पेज के हम थोड़ा सा नीचे की साइड में आएंगे और आप यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट अकाउंट होल्डर सिग्नेचर वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आपके जो भी साइन है, जो भी सिग्नेचर है वो आपको यहाँ पर कर देने हैं। तो साइन करने के बाद दोस्तों आपका इंडियन बैंक में जो मोबाइल नंबर चेंज करने का जो फॉर्म है ये फिलअप हो चुका है, भर चुका है। इसके बाद आपको इसमें कुछ भी नहीं बना है, जो कि एकदम आसान तरीका था। और आपकी एक आधार कार्ड की फोटोकॉपी ले जाकर आपको ये फॉर्म अपने बैंक में जमा करवा देना है और तीन से चार दिन के अंदर अंदर आपके मोबाइल नंबर चेंज हो जाएंगे, जो कि एकदम आसान तरीका था। तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा।